तो सभी छात्र जो कि आईएएस का एग्जाम दे रहे हैं 10 अक्टूबर का, 10 अक्टूबर 2021 ये आपका आने वाला एग्जाम है। काउंटडाउन चालू हो गया है और काउंटडाउन कब से चालू हो गया है? आज से मान लीजिए 40 दिन ही शेष बचे हुए हैं, 40 दिन ही आज से बिल्कुल एग्जैक्ट बचे हुए हैं। क्यों? आज आपका है 30 अगस्त, एग्जाम है आपका 10 अक्टूबर को, सितंबर का महीना ही है आपके पास। 10 अक्टूबर मतलब कि जैसे ही 1 अक्टूबर लगेगा दिल की धड़कन बढ़ जाएगी और ये स्वाभाविक है। एक चीज ध्यान रखिएगा, जितनी चीजें हैं सब स्वाभाविक है। तो अब 40 दिन में प्रारंभिक परीक्षा के लिए आपको क्या करना है, थोड़ा सा इसको लेकर के आप लोगों के बहुत सारे क्वेश्चन भी थे, मैं इसको लेकर के कुछ आपको गाइड भी करके जाऊंगा कि आपको 40 दिन जो आपके पास हैं, इस 40 दिन में क्या करना है। एग्जाम की डेट है 10 अक्टूबर। आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने आईएएस का एग्जाम का फॉर्म भरा है? यहाँ पे आईएएस वाले बच्चे कितने हैं, कितने स्टूडेंट हैं जिन्होंने आईएएस के एग्जाम का फॉर्म भरा है? कितने लोग हैं जो कि एग्जाम हॉल पे जा रहे हैं, 10 अक्टूबर को एग्जाम हॉल पे जा रहे हैं? बहुत सारे बच्चे, 50% बच्चे अपना आइडिया ड्रॉप कर देते हैं, फॉर्म तो भरते हैं लेकिन ये लगता है कि यार अब नहीं जाएंगे, अगले अगले अटेम्प्ट में जाएंगे, अटेम्प्ट खराब हो जाएगा। यहाँ पे अटेम्प्ट का सबसे बड़ा इशू है, है ना। जनरल कैटेगरी वाले तो ये चीज देखते हैं। तो यहाँ पे कितने लोग हैं जो कि एग्जाम को लेकर के सिंसियर हैं और सिविल सर्विसेज का एग्जाम देने जा रहे हैं, आईएएस का एग्जाम देने जा रहे हैं 10 अक्टूबर को? कितने लोग हैं मेरे साथ यहाँ पे? आज एक चर्चा करेंगे 40 दिनों में क्या कर सकते हैं अब आप लोग। एसके जी हैं, शक्ति जी हैं, राज गुप्ता, हाँ बताएं बेटा क्या दिक्कत है आपको? एक बार मुझसे फिर से आप अपना क्वेश्चन जो भी हो ना। आजाद सिंह कह रहे हैं सर मैप, मैप की भेज दी गई है पीडीएफ आप लोगों को, ऐप में, ऐप में आ चुकी है आप लोगों के मैप की पीडीएफ इंडियन ज्योग्राफी की। मानवीर सिंह, चलो काफी लोग हैं यहाँ पे जो एग्जाम देने जा रहे हैं, काफी लोग हैं जो एग्जाम देने जा रहे हैं यहाँ पे। ये कौन है? इस्माइल केयर सर, मैं मऊ डिस्ट्रिक्ट से हूँ और यूपीएससी की बुक कैसे प्राप्त करूं? बुक्स के लिए देखो एक प्लेटफॉर्म है आप लोगों का, पहले इस पे डिस्कस कर लेते हैं। बुक्स के लिए आजाद पब्लिकेशन डॉट कॉम है, वहां से आप लोग जो भी चाहते हैं वहां पे आपको मिल जाएगा, ठीक है, वो मैं बाद में बता दूंगा। तो यूपीएससी सिविल सर्विसेज एग्जाम 2021 10 अक्टूबर ही है, 10 अक्टूबर को आपका एग्जाम है, 40 दिन शेष है। अब 40 दिन में प्रारंभिक परीक्षा के लिए आपको अब युद्ध स्तर पे लग जाना चाहिए। अब मतलब ये समझ लीजिए कि अब टोटली आपको प्रीलिम्स ओरिएंटेड तैयारी करनी है, पीटी को फोकस करना है। अब देखो प्रीलिम्स का जहां पे आते हैं कि पीटी ओरिएंटेड तैयारी क्या होती है, प्रीलिम्स ओरिएंटेड तैयारी क्या होती है, तो इसमें पर्टिकुलर कुछ पिलर्स हैं, हर बच्चे का अपना कुछ पिलर्स होता है। लेकिन सबसे पहले देखते हैं कि पीटी में आता क्या है, पूछा क्या जाता है। पीटी में आपका ज्योग्राफी का सेक्शन है, ज्योग्राफी, है ना, इंपॉर्टेंट सेक्शन है। ज्योग्राफी और एनवायरमेंट, ये दो सब्जेक्ट मैपिंग से जुड़े हुए हैं। एनवायरमेंट, मैपिंग, थ्योरी दोनों हैं। यहाँ पे आपका ज्योग्राफी में इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी, ये दो प्रकार के आपके Indian geography plus world geography, ये दो मैपिंग वाला सेक्शन। ज्योग्राफी में मैप से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं आपके, हर साल कोई ना कोई क्वेश्चन मैप से पूछा जाता है, चाहे वर्ल्ड ज्योग्राफी से हो, इंडियन ज्योग्राफी से हो। तो पीटी ओरिएंटेड तैयारी के लिए कुछ आपको स्पेसिफिक फोकस्ड वर्क करना पड़ेगा, जैसे कि ज्योग्राफी में मैपिंग वाला सेक्शन। वर्ल्ड ज्योग्राफी से भी क्वेश्चन आते हैं, जैसे अभी हाल फिलहाल में आप तालिबान का इशू आप देख रहे हैं, तो मध्य एशिया वाला जो हिस्सा है ना, ये बहुत ज्यादा इस समय चर्चा में है, कुछ भी पूछ सकता है। वहां पे, वहां पे जितनी भी नदियां हैं, बॉर्डर्स हैं, है ना, वहां पे कोई सागर है, कुछ भी पूछ सकता है आपसे, कुछ भी पूछ सकता है। मध्य एशिया हो गया, इससे पहले फिलिस्तीन और इजराइल का विवाद था भूमध्य सागर के बगल में, तो भूमध्य सागर से सीमा साझा करने वाले देश कौन से, यानी कि भौगोलिक लोकेशन आपसे पूछी जा सकती है, आते हैं क्वेश्चन ऐसे, ठीक है। और ये सब कुछ मैंने करवाया है, वर्ल्ड ज्योग्राफी की मैप की क्लासेस पूरी पढ़ी है, पूरा एक पूरा आपका Azad IAS Academy में पर्टिकुलर पूरा बैच था, Azad IAS Academy के यूट्यूब चैनल पे भी क्लासेस मैंने डाली हैं। तो वर्ल्ड ज्योग्राफी मैपिंग, इस पे भी आपको काम करना है, इंडियन ज्योग्राफी मैपिंग, इस पे भी काम करना है। इंडियन ज्योग्राफी मैपिंग से क्वेश्चन आते हैं। वन्य जीव अभ्यारण्य, अब ये पर्यावरण की बात मैंने जो की, पर्यावरण में वन्य जीव अभ्यारण्य से हर साल क्वेश्चन आते हैं, बायोडाइवर्सिटी को लेकर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, रामसर साइट्स को लेकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नेशनल जो आपके पार्क हैं या फिर राष्ट्रीय उद्यान है उनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कहाँ पे क्या लोकेशन है, क्या, एक दो क्वेश्चन आ ही जाते हैं हर साल। देखो हमें हर सेक्शन पे काम करना है, कुछ भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। तो ज्योग्राफी में मैपिंग वाला सेक्शन, इस पे फोकस्ड हो जाना है। यदि ज्योग्राफी पढ़ रहे हो इन 40 दिनों में तो आपको ज्योग्राफी वाला सेक्शन है, पर्यावरण वाला सेक्शन है तो पर्यावरण वाले सेक्शन को भी जो फोकस्ड एरिया है, थ्योरी वाला सेक्शन अब हटा दो यहाँ पे, जैसे कि बायोडाइवर्सिटी, संकट प्रत, संकट जो ग्रस्त प्रजातियां हैं उनसे क्वेश्चन पूछा जाता है, जैव विविधता वाला सेक्शन क्वेश्चन पूछा जाता है, क्लाइमेट चेंज से भी क्वेश्चन पूछता है, क्लाइमेट चेंज से भी कोई ना कोई गैस का नाम दे देगा, निम्नलिखित में से कौन सी गैस है जो कि वायुमंडल में सबसे ज्यादा पाई जाती है, या फिर ऐसे करके कोई ना कोई कॉम्बिनेशन पूछ लेगा आप लोगों से। तो आपको क्लाइमेट चेंज इन्वायरमेंट में भी कुछ ऐसा नहीं कि अब आप पारिस्थितिकी जाल, इससे कोई क्वेश्चन पूछता था लेकिन अब इस समय नहीं पूछ रहा, इस समय मैप बेस्ड क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है। तो इंडियन ज्योग्राफी इन्वायरमेंट की क्लास हो गई आपकी। इकोनॉमी में करंट अफेयर्स पूछता है, इकोनॉमी आपका करंट वाले सेक्शन से पूछता है, लेकिन बैंकिंग वाले सेक्टर सेक्शन से काफी पूछता है। बैंकिंग में आपका रेपो रेट, इससे क्वेश्चन आता है कई बार, मतलब कि आपका मॉनेटरी पॉलिसी हर दो ढाई महीने, दो महीने में आरबीआई के द्वारा जो है मॉनेटरी पॉलिसी जारी की जाती है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं पे उसको लेकर बैंकिंग सेक्टर से क्वेश्चन पूछ लेता है। इकोनॉमी में करंट को लेकर बहुत सारी चीजें हैं, जैसे कि अभी विनिवेश चल रहा है, सरकार के द्वारा विनिवेश किया जाए बड़े स्तर पे, उससे क्वेश्चन बन सकता है। या गवर्नमेंट की जितनी भी पॉलिसी है, इकोनॉमी और इकोनॉमिक सर्वे है, बजट है। इकोनॉमी में एक चीज और है, मैं चाहता हूं कि ये चीज आप लोग जरूर ऐड कर लीजिएगा, इंडिया ईयर बुक। मैं चाहता हूं जितने बच्चे हों इसको इग्नोर करके मत जाइएगा, इंडिया ईयर बुक को ये जरूर लीजिएगा आप लोग। इंडिया ईयर बुक बहुत सारे बच्चे नहीं पढ़ते हैं, लेकिन दो से तीन क्वेश्चन इस बुक से निकल के आते हैं और ये बहुत बड़ी बात होती है एक पर्टिकुलर बुक। और इस बुक की सबसे बड़ी खासियत क्या है, एक तो मंत्रालय वाइज चीजें दी गई हैं इस पुस्तक में, इंडिया ईयर बुक में चीजें मंत्रालय वाइज दी गई हैं, हर एक मंत्रालय का डेटा, करंट डेटा, तो इसमें आपको और साथ में पॉलिटी, ज्योग्राफी, इसका रिवीजन भी हो जाएगा। तो ये बहुत इंटरेस्टिंग बुक है, भारत सरकार के द्वारा हर साल निकाली जाती है। तो मैं चाहता हूं कि जितने बच्चे इंडिया ईयर बुक अभी तक नहीं पढ़े हो, अभी भी इकतालीस दिन है आपके पास, ये चालीस दिन में आप इंडिया ईयर बुक पढ़ सकते हैं। इकोनॉमी में इंडिया ईयर बुक काम करेगी, इंडिया ईयर बुक जरूर ले लीजिएगा, आपका रिवीजन भी होगा, डेटा भी कवर होगा, ठीक है। ये बुक यदि नहीं पढ़ा तो वैसे पढ़ लेना चाहिए, जब ये बुक आई थी मैंने तुरंत आप लोगों को बताया था, है ना। ये फरवरी मार्च में रिलीज हो जाती है, ठीक है, थोड़ा सा डिले कोविड के कारण चला नहीं, फरवरी में बजट के बाद आई जाती है हर हाल-, हर हालत में। तो ये पुस्तक आप लोग के लिए महत्वपूर्ण है, समझ लीजिए, आपके मेंस के लिए तो वही है, नहीं तो क्या है पीटी के बाद पढ़ोगे क्या? ये पीटी में भी काम करेगी, मेंस में तो खूब काम करेगी। मतलब आपको मतलब इतना डेटा, इतना एनालिसिस आपको इस पुस्तक में मिलेगा कि जो कि आपको सबसे ज्यादा काम करेगा। तो ऐसे में आपको यहाँ पे India year book, India year book बहुत सारा डेटा यहां से आ जाता है, प्लस आपको बजट की क्लासेस, बजट करना है, इकोनॉमिक सर्वे करना है, प्लस आरबीआई से जुड़े हुए जितनी भी चीजें हैं, आरबीआई की monetary policy plus banking system को, को लेकर के क्लासेस करना है। मेरे मास्टर वीडियो है, मास्टर वीडियो देख लो, आपको बैंकिंग तो समझ ही आ जाएगा, ठीक है। मास्टर वीडियो देख लो, वहां से आपको इकोनॉमी कंप्लीट हो जाएगी। एनवायरमेंट पे भी मैंने मास्टर वीडियो बनाया है, ज्योग्राफी पे भी, इंडियन ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी पे मास्टर वीडियो बनाया है, देखना चाहिए आप लोग को, बाकी डिटेल में तो पढ़ाई है। इसके अलावा हिस्ट्री, हिस्ट्री से क्वेश्चन बहुत सारे पूछे जाते हैं आपके, इसको भी रिवाइज ही करना है जो आप लोगों ने पढ़ रखा होगा। देखो अब जैसे कि मेडिवल को पूछ रहा है, अब वो ऐसे सेक्शन पूछ रहा है जैसे पहले क्या था, ट्रेंड चल रहा था इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल को लेके क्वेश्चन बहुत आते थे, खूब बच्चों ने बिपिन चंद्रा पढ़ी, स्वतंत्रता संग्राम संघर्ष। मुझे लग रहा है इस साल इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल से क्वेश्चन बन सकते हैं ज्यादा, क्यों? पचहत्तर वर्ष पूरे होने वाले हैं अगले साल, और इस साल आजादी का अमृत महोत्सव प्रारंभ हो चुका है, है ना।
अमृत महोत्सव 12 मार्च से प्रारंभ कर दिया गया है। 12 मार्च 2021 में साबरमती आश्रम से मोदी जी ने प्रारंभ किया है। तो शायद हो सकता है कि इंडियन इंडिया फ्रीडम स्ट्रगल को आने वाले एक दो साल और पूछे, तो आप लोगों को फिर से ध्यान रखना है, क्योंकि पिछले साल मेडिवल पूछा, इसके पहले मेडिवल और एंशिएंट से क्वेश्चन ज्यादा है, फ्रीडम स्ट्रगल को साइड में रख दिया था यूपीएससी ने। संभवतः इस बार उम्मीद यह है कि इंडियन हिस्ट्री में हाईलाइटेड सेक्शन बन सकता है फ्रीडम स्ट्रगल अगेन, ठीक है। आर्ट एंड कल्चर से भी एक समय बहुत क्वेश्चन पूछता था, लेकिन अब आर्ट एंड कल्चर को भी इन्होंने साइडलाइन कर रखा है। तो Indian freedom struggle plus art and culture, ये दो चीजों को आपको करना है, मतलब इन पे ज्यादा फोकस करना है। मैं यहाँ पे ज्यादा फोकस करने की बात कर रहा हूं। इंडियन ज्योग्राफी और वर्ल्ड ज्योग्राफी में मैपिंग वाला सेक्शन, एनवायरमेंट वाला जो आपका सेक्शन है, यहाँ पे आपको जितना भी क्लाइमेट चेंज है, बायोडाइवर्सिटी है, इसको लेकर लोकेशन बेस्ड क्वेश्चन, इकोनॉमी में आपको बजट और इकोनॉमिक सर्वे प्लस आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी है, प्लस आपको India year book, India year book काम आएगी, ध्यान रखना। इसके बाद आपका हिस्ट्री वाला सेक्शन जो है, हिस्ट्री वाले सेक्शन में आपका Indian freedom struggle plus art and culture, ये दोनों सेक्शन इस बार पूर्ण संभावना है कि आना ही चाहिए, आना ही चाहिए। ये वाले सेक्शन पे सरप्राइज नहीं मिलेगा आपको, ठीक है, क्योंकि पिछले दो साल तीन साल से एंशिएंट मेडिवल उसने लगातार पूछा है। यूपीएससी हमेशा चेंज करता है, इस बार भी चेंज कर सकता है। वैसे पढ़ के तो सब कुछ जाना चाहिए, लेकिन आपको अपनी स्ट्रेटजी वाइज देखना है कि आयोग का पैटर्न क्या चल रहा है, आयोग किस तरीके से चीजों को लेकर के चल रहा है, ये भी समझना है आपको, ठीक है। तो ये आप लोग के लिए एक इंपॉर्टेंट है। इसके बाद एक टॉपिक और है आपको बता रहा हूं, वो है आपका पॉलिटी का क्वेश्चन। ये हमेशा आपका बहुत सगा क्वेश्चन रहेगा। इसमें यदि 18 क्वेश्चन आ रहे हैं, 18 के 18 सही हो सकते हैं आपके पॉलिटी का, ठीक है। मेरा इंटायर वीडियो है पॉलिटी का, इंटायर वीडियो देख लीजिएगा। क्रैश कोर्स वाले बच्चों को 25 क्लासेस में रिवीजन करवाया है, ऑनलाइन बैच क्लास वाले बच्चों को पैंसठ क्लासेस, छाछठ क्लासेस पूरी पॉलिटी की करवाई है। पॉलिटी से आपके क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए। Master video plus entire video देख लीजिएगा, आपका रिवीजन हो जाएगा पूरा, मास्टर वीडियो इंटायर वीडियो, ठीक है। हिस्ट्री में भी मेरे मास्टर वीडियो और इंटायर वीडियो दोनों है यहाँ पे, master video plus entire video. बाकी अपने जो भी नोट्स बनाए हैं, तो इस समय बचना है बहुत सारी चीजें नई पढ़ने से। नए में केवल इंडिया ईयर बुक आपके पास कम से कम एक बार जरूर पढ़ के जाना। मैं बार बार इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि आप लोग फिर ध्यान नहीं देते। तो आपके ये पिलर्स हैं, ज्योग्राफी हो गया, एनवायरमेंट हो गया, इकोनॉमी हो गया, हिस्ट्री हो गया, पॉलिटी हो गया, ये आपके पिलर्स हैं, ठीक है। ये आपके पर्टिकुलर क्या है, पिलर्स हैं। और क्या क्या चीजें हो सकती हैं, और क्या क्या चीजें हो सकती हैं आपकी, ये तो हो गई आपके सब्जेक्ट वाइज। अब बात करते हैं करंट अफेयर्स की। पिछली बार तो करंट अफेयर्स में यूपीएससी खेल गया था, करंट अफेयर्स नहीं पूछा गया था। ये भी हो सकता है कि कोविड के कारण से हो सकता है कि करंट ज्यादा ऐसा रहा ही नहीं, तो आयोग ने क्या किया कि इस बार करंट नहीं पूछेंगे। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, आयोग करंट को प्रायोरिटी देगा, करंट आपको प्रॉपर तैयार करना है, ठीक है। करंट के लिए देखो एक इनसाइट की साइट आती है, इनसाइट ऑफ इंडिया, आप लोगों में बहुत कम लोग देखते हो शायद, इनसाइट ऑफ इंडिया में हिंदी मीडियम की भी करंट रहती है, इंग्लिश की भी रहती है, हिंदी की भी रहती है। तो हिंदी वाले बच्चों के लिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूं इनसाइट ऑफ इंडिया बेस्ट है करंट अफेयर्स, यदि आपको करंट अफेयर्स वैसे करना है। बाकी पांच बजे करंट अफेयर्स मैं आपको पढ़ा रहा हूं, मैं मल्टीपल सोर्स से पढ़ा रहा हूं, मैं पीआईबी से भी लेता हूं, द हिंदू से भी लेता हूं, इसके बाद आपका इनसाइट ऑफ इंडिया से जो भी कंटेंट हो गया, कई सोर्सेज से कंटेंट लेकर के आपको पढ़ा रहा हूं। तो आप लोगों को आपको पांच बजे करंट अफेयर्स की क्लास एग्जाम इंडिया पे लाइव होती है। बाकी एग्जाम इंडिया में याद कर लीजिए करंट अफेयर्स की सीरीज भी चल रही है, जिसको आप करेंगे आप पाएंगे हाँ उसमें लगभग मैं पचास साठ एपिसोड में आपका पिछले दो साल का करंट अफेयर्स पूरा कवर कराऊंगा। तो एक बार वो सारे एपिसोड जरूर देखने हैं एग्जाम इंडिया में, याद कर लीजिए करंट अफेयर्स के एपिसोड, बिल्कुल आपको याद हो जाएंगे। और इजिली सारे सूचकांक जितने भी हैं या फिर सूचकांक को भी मैंने बहुत डिटेल में करवाया है। इसके बाद राष्ट्रीय खबरें जितनी भी है, अंतरराष्ट्रीय खबरें जितनी भी है, आर्थिक खबरें जितनी भी है, विज्ञान प्रौद्योगिकी से जुड़ी हुई खबरें और पर्सन इन न्यूज से जुड़ी हुई खबरें, ये सारी, और जैसे खेल है, ओलंपिक खेल हुए उससे जुड़ी हुई खबरें, तो मैंने कंप्लीट हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को लेकर के हर चीज को लेकर के वहां पे आप लोग को करवा रहा हूं। तो आप लोग करंट अफेयर्स कई सोर्स लेने पड़ते हैं, देखो करंट अफेयर्स के कोई एक पर्टिकुलर सोर्स से होता नहीं है, तो आप लोग करंट अफेयर्स भी करिएगा, ठीक है। तो आपके पिलर्स में पिलर्स आपको बनाने पड़ेंगे एग्जाम के लिए। तो अब ये चालीस दिन है, चालीस दिन आपको रिवीजन में लगाने हैं अपने, किस चीज के लिए, रिवीजन के लिए। कुछ नया पढ़ने से बचना है, वो सब्जेक्ट जो आपने कभी नहीं पढ़ा उसको पढ़ने से बचना है, और पिलर सब्जेक्ट पढ़ने हैं, है ना। पिलर सब्जेक्ट में ज्योग्राफी है, मैपिंग वाला सेक्शन है, मैप देखिए, ज्यादा से ज्यादा मैप देखिए। हाल फिलहाल में जो भी घटनाक्रम हुआ है, कुछ भी होगा, मैप देखिए उसका, ठीक है। मानचित्रण से क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे। इसके बाद इन्वायरमेंट में मैंने आपको बायोडाइवर्सिटी और क्लाइमेट चेंज, ये दो सेक्शन पढ़ के जरूर जाइएगा। क्लाइमेट चेंज और इन्वायरमेंट से क्वेश्चन, बायोडाइवर्सिटी से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, हर बार पूछे जाते हैं आपके यूपीएससी में, ठीक है। इसके बाद आपका पॉलिटी, पॉलिटी तो मैंने आपको क्या बोला, पॉलिटी गलत ही नहीं होना चाहिए कैसे भी करके। तो ये चालीस दिन आप लोग बर्बाद मत कीजिएगा। चालीस दिन में मैं आपके साथ बना रहूंगा लगातार एक अक्टूबर तक, आपके दस अक्टूबर तक, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाएगा। एक तो मैं आपको मास्टर वीडियो दूंगा करंट अफेयर्स का, मैंने एक मास्टर वीडियो आपको ऑलरेडी दे रखा है, ऑलरेडी दे रखा है, अभी आया था, ठीक है। इसके पहले आठ एपिसोड और आ चुके हैं करंट अफेयर्स के। तो ये पर्टिकुलर एक मैगजीन की तरह चलता है और दो से ढाई घंटे में पूरा एक साल का करंट अफेयर्स आपका कंप्लीट हो जाता है। तो आप टॉप फाइव के जो वीडियो इसके हैं अभी के लेटेस्ट फाइव वीडियो, वो जरूर देख लीजिएगा। करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट बनी हुई है azad ias academy में, तो वहां पे आप करंट अफेयर्स और एक करंट अफेयर्स का वीडियो आपका अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आएगा, अक्टूबर के फर्स्ट वीक में मैं आपको दूंगा, ठीक है। अक्टूबर के फर्स्ट वीक में एक करंट अफेयर्स का मास्टर वीडियो लेकर के दे दूंगा करंट का, ठीक है। करंट का मास्टर वीडियो एक दे दूंगा। इकोनॉमी का एक मास्टर वीडियो आपको इकोनॉमी का भी दूंगा। इकोनॉमी के तीन पार्ट आ चुके हैं, तीन पार्ट के बाद एक पार्ट और आपका जोड़ूंगा, चौथा पार्ट आ जाएगा आपके एग्जाम से पहले, मतलब दस अक्टूबर से पहले चौथा पार्ट आपका इकोनॉमिक्स का भी आ जाएगा। हिस्ट्री के मास्टर वीडियो कंप्लीट है, अब इंडियन पोस्ट इंडिपेंडेंस कराना है मुझे, ठीक है। तो हिस्ट्री के हिस्ट्री के मास्टर वीडियो कंप्लीट हैं आपके पूरे के पूरे जितने भी हैं, हिस्ट्री के कंप्लीट है। पॉलिटी का एक बचा हुआ है, लास्ट बचा हुआ है, तो मैं ये भी आपका कंप्लीट कर दूंगा। ज्योग्राफी के मास्टर वीडियो कंप्लीट है, ज्योग्राफी के मास्टर वीडियो कंप्लीट है। हिस्ट्री में इंटायर वीडियो की सीरीज चल रही थी, एंशिएंट और मेडिवल की हो गई है, ज्योग्राफी में इंटायर वीडियो हो गया है इंडियन ज्योग्राफी का, ठीक है। तो अब जो है हमारे पास इन्वायरमेंट हो गया, साइंस हो गया, ये कुछ पर्टिकुलर सेक्शन है जो कि हैं जिनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एग्रीकल्चर से क्वेश्चन भी पूछने लगा है अब। एग्रीकल्चर से पिछले साल ग्यारह से बारह क्वेश्चन निकल के आए थे, तो एग्रीकल्चर को भी हमें एक दो वीडियो में मैं सेपरेटली नहीं होगा तो मैं मास्टर वीडियो बना दूंगा एग्रीकल्चर का एक, कृषि एवं प्रौद्योगिकी का, तो कृषि एवं प्रौद्योगिकी के मास्टर वीडियो से भी आपका बहुत भला हो जाएगा, ठीक है। एग्रीकल्चर का मास्टर वीडियो भी आप लोगों को मैं प्रोवाइड कराने का प्रयास करूंगा, ठीक है। तो आपको अपने पिलर्स पे ध्यान रखना है, मल्टीपल रिवीजन करना है, चालीस दिनों तक युद्ध स्तर पे पूरी तरीके से जुट जाना है। अब अपने दिमाग में बाकी चीजें हटाइए, फोकस पूरा एग्जाम पे लेकर के आइए। जो जॉब कर रहे हैं वो मैक्सिमम टाइम देने का प्रयास करें जितना भी है। अनावश्यक तनाव से, अनावश्यक दबाव से आपको सफलता नहीं मिलेगी, इसलिए अनावश्यक चीजों से अपने आप को बचना है। केवल चालीस दिन फोकस्ड होकर के पढ़ना है। आपके पास अपने खुद के नोट्स होंगे, उनको रिवाइज करना है। आप संस्थान से जुड़े होंगे तो आपको टारगेट वीडियो दिए जा रहे होंगे, उनको देखना है। जो भी आपको क्लासेस कराई गई हैं उनको रिवाइज कराना है, उनके नोट्स को देखना है। अब इस समय आपके पास केवल रिवीजन का टाइम बचा है और बहुत सिलेक्टेड रिवीजन करना है, ठीक है। बाकी इन चालीस दिनों में मैं आपको बीच-बीच में शॉर्ट वीडियो भी देता रहूंगा और आपको लॉन्ग वीडियो भी देता रहूंगा। मैं आपके एग्जाम हॉल तक आपके साथ बना रहूंगा। करंट अफेयर से लेकर जीएस से लेकर हर एक टॉपिक को लेकर के आपके साथ प्रॉपर हर एक सब्जेक्ट को लेकर यहाँ पे चलाता रहूंगा, ठीक है। और साथ में आपके डाउट भी क्लियर करता रहूंगा। तो ये सारी चीजें होंगी। शुभम कुमार जी, देखो आधुनिक भारत का इंटायर वीडियो अभी तक नहीं आया, उसका कारण यह है कि अभी संस्थान में बच्चे जैसे ही ऑफलाइन ओपन होगा, ऑफलाइन के बाद मेरा पहला काम यही होगा कि मैं आपको इंटायर वीडियो दूं। क्या करूं, इंटायर वीडियो आपको उपलब्ध कराऊं। तो मैं आपको आधुनिक भारत का इंटायर वीडियो जरूर उपलब्ध करा दूंगा, ठीक है, जरूर अवश्य उपलब्ध करा दूंगा आपको आधुनिक भारत का इंटायर वीडियो, ठीक है, आपको निश्चिंत रहना है। अब प्रारंभ हो जाएगा इसी मतलब कि इस आ, आ, अगले महीने मतलब सितंबर के महीने में प्रयास करेंगे कि हम प्रारंभ करें। पंकज कुमार जी देखो ये मैं आपको बता रहा हूं कि कोशिश करता हूं एक दो दिन में आपको जरूर दे देता हूं इससे जुड़े हुए वीडियो।
बीपीएससी सिक्सटी सेवंथ में 90 डेज वाला कोर्स रिवीजन का प्लान बताएंगे। आपके पास क्लासेज आ चुकी हैं, अब आपका काम है उन क्लासेस को देखना प्रारंभ करना। सब्जेक्ट वाइज क्लासेज हैं उसमें सब में, जैसे आईएएस और यूपीपीसीएस का सब्जेक्ट वाइज रिवीजन कराया गया है, वैसे ही रिवीजन आपको बिहार में करना होगा। आजाद बीपीएससी एकेडमी के ऐप में वो पूरा पूरा कोर्स लॉन्च है, ठीक है। Azad IAS Academy में भी वो कोर्स आ जाएगा आपका, ठीक है। कल आपका Azad IAS Academy में भी कोर्स आ जाएगा, क्रैश कोर्स, ठीक है, वो भी कल आपको आ जाएगा यहाँ पे। चलिए, तो ये आपका है कंप्लीट रिवीजन को लेकर के। आपको सिर्फ और सिर्फ इस दौरान ध्यान रखना है बहुत सेलेक्टेड चीजें, जो आपने नोट्स बनाए हैं उन नोट्स पे फोकस करना है, और जो आपको रिवीजन कराया गया है, आप में से बहुत सारे बच्चे हैं जो कि रिवीजन कोर्स से जुड़े हुए हैं हमारे, उन सभी बच्चों को आपको कंप्लीट रिवीजन करना है। बाकी घबराना नहीं है, घबराने से कुछ नहीं होगा, ठीक है। और करंट अफेयर्स में आपको मैंने करंट अफेयर्स करवा दिया है लगभग, और अभी लगातार 40 दिन है आपके, तो लगभग मान लीजिए 10 से 15 क्लासेस आपकी और आएंगी। क्लासेस रेगुलरली मैं आपको उपलब्ध करा रहा हूं एग्जाम इंडिया के यूट्यूब चैनल पे, तो वहां से आप लोग करंट अफेयर्स के अपने नोट्स बनाते जाइए, उनको देखते जाइए। निश्चित तौर पे करंट अफेयर्स आपका वहां से आएगा, गारंटेड बोल रहा हूं। बाकी एक मास्टर वीडियो आ गया है, एक मास्टर वीडियो आपको और एग्जाम टाइम दे दूंगा। जीएस में सारे master video Azad IAS academy के प्लेलिस्ट पे लगे हुए हैं, उनको एक बार देख लेना है, आपको बूस्टअप हो जाएगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा। इसी अंतिम समय के लिए मैं आप सभी को मास्टर वीडियो बना के रखा हुआ हूं। आप सभी अंतिम समय में बड़ा रिवीजन करके जाएं इसी मास्टर वीडियो के माध्यम से, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। बाकी जो पेपर टू है, पेपर टू सी सेट का है, और मैं सही बता रहा हूं, हिंदी मीडियम के ज्यादातर बच्चे सी सेट में ढह जाते हैं। तो सी सेट के लिए भी आप लोगों को मैं एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा, एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा, उस प्लेलिस्ट को आप सभी को ज्वाइन कर लेना है, ठीक है। एक प्लेलिस्ट मैं बनाऊंगा, कल एक प्लेलिस्ट आप लोग को मिल जाएगी Azad IAS Academy में, ठीक है। एक जीएस पेपर वन के लिए बनेगी, एक आईएएस के लिए बनेगी, दोनों के लिए बना दूंगा मैं प्लेलिस्ट कल। आज प्रॉमिस मैं आज इसको लिखे ले रहा हूं, ठीक है, आज आपको लिखे ले रहा हूं, प्लेलिस्ट में आपको बना दूंगा कल। जीएस वन की अलग, जीएस टू की अलग, तो सारे वीडियो जो फास्ट रिवीजन करा सकते हो सी सेट का और इसका दोनों का। सी सेट में मैथ, रीजनिंग, कंप्रीहेंशन तीन टॉपिक का, और जीएस में आपका history, polity, geography, economy, current, general science, ये सारे टॉपिक को लेकर के मैं प्लेलिस्ट आप लोग को दे दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं अभी आप लोगों का ये प्रॉमिस लिख भी लेता हूं, ठीक है। आईएएस की प्लेलिस्ट बनानी है, एक जीएस वन की बनानी है आपकी और दूसरी आपकी जीएस टू की, ठीक है। दोनों प्लेलिस्ट बना दूंगा, ये काम मैं आप लोगों के लिए कर दूंगा।
शुभम जी कल आर ओ आर ओ एग्जाम के लिए मिलूंगा आप लोगों को। बेटा सी सेट के पेपर को बहुत लेंदी कर दिया गया है, ये समझ लीजिए बहुत लेंदी हो गया है पेपर। कंप्रीहेंशन के क्वेश्चन पिछली बार काफी कम हो गए थे, 21 क्वेश्चन ही शायद कंप्रीहेंशन के आए थे आपके। तो ऐसे में अब आपको मैथ रीजनिंग को बहुत ज्यादा, मतलब इसको हल्के में नहीं लेना। यदि आपका मैथ रीजनिंग खराब है ना, मैं आपको सही बता रहा हूं, आप नहीं सी सेट क्वालिफाई कर पाएंगे। सी सेट क्वालिफाई करना है तो आपको होलिस्टिक अप्रोच में तैयारी करनी पड़ेगी पूरी की पूरी, यानी कि आपको मैथ में भी पकड़ रखनी पड़ेगी, कंप्रीहेंशन में भी पकड़ रखनी पड़ेगी, आपको रीजनिंग में भी करनी पड़ेगी। और अब आयोग सी सेट को इतना अच्छा पेपर सेट कर रहा है कि बच्चे पूरा पढ़ भी नहीं पा रहे हैं, ठीक है, तो ये भी ध्यान रखिएगा। ठीक है, मैंने आप लोगों का ये वाला लिख लिया है, ये काम मैं आपको कर दूंगा। जीएस टू भी कर दूंगा, जो भी है कल आप लोग को प्लेलिस्ट मिल जाएगी और सूचना भी दे दी जाएगी, ठीक है, प्लेलिस्ट आ जाएगी, आप लोग कंप्लीट अपडेटेड प्लेलिस्ट जरूर देख लीजिएगा। आईएएस एग्जाम को लेकर के आपको आज ही मैं प्लेलिस्ट पूरी बना दूंगा, उस प्लेलिस्ट में आपको सब कुछ मिलेगा, सब कुछ मिलेगा, complete updated GS one GS two दोनों को लेकर के, ठीक है। तो चलिए फिर ये काम आप लोग के लिए हो गया। अब चलते हैं, अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, पहले अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, क्लास कर लेते हैं। तो अब आप लोग बस।